नमस्कार, VKBNews के खास सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश और दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आईआईटी बॉम्बे के एक छात्र ने हॉस्टल की सातवीं मंजिल से कूदकर आत्महत्या कर ली। पुलिस को घटनास्थल से एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है। वह डिप्रेशन का शिकार था और इसका इलाज भी चल रहा था। वह राहत भरी खबर यह है कि मुंबई में पिछले आठ दिनों से कोरोना के नए केसों में गिरावट देखी जा रही है। तो शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि अखिलेश यादव को सबको साथ लेकर उत्तर प्रदेश की लड़ाई लड़नी होगी। अहंकार सबको डुबाता है। इसी बीच चांदीवाल आयोग में पेशी के दौरान मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह और बर्खास्त पुलिस अधिकारी सचिन वाजे के बीच बंद कमरे में हुई मुलाकात के मामले में चार पुलिस कर्मचारियों को नियमों के उल्लंघन का दोषी पाया गया है। उधर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि प्रौद्योगिकी विकास के साथ ही युवा पीढ़ी का मैदान और मिट्टी रिश्ता टूटता जा रहा है, लेकिन नवी मुंबई के फुटबॉल महाराष्ट्र एक्सेलेंस सेंटर के माध्यम से यह रिश्ता मिट्टी से फिर से जोड़ा जाएगा।
देश के सबसे प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग संस्थानों में से एक आईआईटी बॉम्बे से एक बुरी खबर सामने आई है। संस्थान के एक छात्र ने बीती रात आत्महत्या कर ली है। जानकारी के मुताबिक सुबह तकरीबन साढ़े चार बजे के आसपास छात्र ने आत्महत्या की है। आत्महत्या करने वाला छात्र इंजीनियरिंग में मास्टर्स के सेकेंड ईयर में पढ़ाई करता था। उसे आनन फानन में मुंबई के राजावाड़ी अस्पताल में भर्ती किया गया था, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मृतक छात्र की उम्र 27 साल बताई जा रही है। छात्र ने अपने हॉस्टल की सातवीं मंजिल से कूदकर आत्महत्या की है। पुलिस को घटनास्थल से एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है। ये स्टूडेंट डिप्रेशन का शिकार था और उसका इलाज भी चल रहा था। लड़के ने अपने सुसाइड नोट में किसी को भी आत्महत्या के पीछे जिम्मेदार नहीं ठहराया है। आपको बता दें कि संसद सत्र के दौरान शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने ये बताया था कि आईआईटी, आईआईएम, केंद्रीय विश्वविद्यालयों, आईईएससी और अन्य उच्चतर शिक्षण संस्थानों में वर्ष 2014 से 2021 के दौरान 122 छात्रों ने आत्महत्या की है। इनमें अनुसूचित जाति वर्ग से 24 छात्र, अनुसूचित जनजाति वर्ग से 3 छात्र, अन्य पिछड़ा वर्ग से 41 छात्र और अल्पसंख्यक वर्ग से 3 छात्र शामिल हैं। कोरोना महामारी की तीसरी लहर के बीच अब राहत भरी खबर आने लगी है। ओमिक्रॉन की दस्तक के बाद से मुंबई में कोरोना वायरस के मामलों में बढ़ोतरी भले ही हुई, लेकिन पिछले आठ दिनों से कोरोना के नए केसों में गिरावट भी देखी जा रही है। रविवार को नए मरीजों की संख्या 8000 के नीचे आ गई। पॉजिटिविटी रेट भी तेरह दशमलव बहत्तर फीसदी रह गया। राज्य में कोरोना के इकतालीस हजार तीन सौ सत्ताईस नए मरीज मिले, जिनमें मुंबई के सात हजार आठ सौ पचानवे मरीज हैं। मुंबई में बीते 24 घंटे में नए मरीजों की संख्या 26 फीसदी घटी है। यहाँ रविवार को नए मरीजों से करीब तीन गुना मरीज 21,025 डिस्चार्ज हो गए हैं। पिछले तीन दिनों में कोरोना के उनतीस मरीज मिले, जबकि चौसठ मरीज स्वस्थ होकर घर लौटे हैं। नए मरीजों से ज्यादा मरीजों के ठीक होने से एक्टिव मरीज घट रहे हैं। तीन दिन पहले मुंबई में एक्टिव मरीजों की संख्या चौरासी हजार तीन सौ बावन थी, जो रविवार को घटकर साठ हजार तीन सौ इकहत्तर रह गई है। साप्ताहिक वृद्धि तीन दिन पहले एक दशमलव चौहत्तर फीसदी थी, जो रविवार को घटकर एक दशमलव चालीस फीसदी रह गई है। कोविड टास्क फोर्स के सदस्य डॉक्टर राहुल पंडित ने इसे मुंबई में कोरोना का डाउन ट्रेंड शुरू होना कहा है। डॉक्टर राहुल पंडित के अनुसार बीएमसी ने घर पर सेल्फ टेस्ट करने वालों पर निगरानी शुरू कर दी है। उनके डेटा मिलने से भी कोरोना की सही स्थिति की जानकारी मिल सकेगी। बीएमसी के अतिरिक्त आयुक्त सुरेश काकानी ने बताया कि अगर बुधवार के बाद भी कोरोना के नए मामलों में गिरावट रही तो मुंबई के लिए बड़ी राहत होगी। उत्तर प्रदेश में चुनावी गहमा-गहमी तेज हो गई है। आरोप प्रत्यारोप में गड़े मुर्दे उखाड़े जाने लगे हैं। नेताओं के दौरे कोरोना संक्रमण के लिहाज से खतरनाक माने जा रहे हैं, फिर भी भीड़ उमड़ रही है। इसी बीच शिवसेना सांसद संजय राउत ने अखिलेश यादव और योगी आदित्यनाथ को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश की टक्कर और चक्कर राजनीति में बहुत महत्वपूर्ण है। योगी जी गोरखपुर से लड़े या अयोध्या से लड़े, ये उनका अधिकार है, लेकिन देश में जो अराजकता है, गंगा में लाशों को बहते देखा गया है, इससे जिंदा लोग तो उन्हें वोट नहीं देंगे। साथ ही कहा कि अखिलेश यादव को पूरा ध्यान चुनाव पर लगाना चाहिए। अखिलेश यादव को भी सबको साथ लेकर ये लड़ाई लड़नी होगी। अहंकार सबको डुबाता है। लोग बहुत बड़ी अपेक्षा के साथ अखिलेश को देख रहे हैं। इसी बीच पश्चिमी यूपी से बड़ी खबर आ रही है। केंद्रीय मंत्री और भाजपा के दिग्गज नेता संजीव बलियान भारतीय किसान यूनियन राकेश टिकैत से मुलाकात करने उनके आवास पहुंचे हैं। बताया जाता है कि हाल ही में राकेश टिकैत के हाथ का ऑपरेशन हुआ था, तभी संजीव बलियान उनका हालचाल लेने के लिए उनके गांव पहुंचे थे। बता दें कि हाल ही में टिकैत ने सपा आरएलडी गठबंधन को समर्थन देने की बात कही थी, लेकिन बाद में अपना बयान वापस ले लिया था। चांदीवाल आयोग में पेशी के दौरान मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह और बर्खास्त पुलिस अधिकारी सचिन वाजे के बीच बंद कमरे में हुई मुलाकात के मामले में चार पुलिस कर्मचारियों को नियमों के उल्लंघन का दोषी पाया गया है। चारों पुलिस वाले नई मुंबई के जेल में बंद वाजे को लेकर चांदीवाल आयोग दफ्तर में गए थे। मुलाकात के बाद सामने आने के बाद नई मुंबई पुलिस आयुक्त ने मामले की जांच के आदेश दिए थे। अब एक एसीपी स्तर के अधिकारी ने जांच के बाद पाया है कि पुलिस वालों ने नियमों का उल्लंघन कर सिंह और वाजे को अकेले मिलने दिया। अपनी रिपोर्ट में अधिकारी ने चारों पुलिस वालों की वेतन वृद्धि एक साल के लिए रोकने की सिफारिश की है। वाजे फिलहाल एंटीलिया विस्फोट और मनसुख हिरन मामले में जेल में बंद है। परमबीर सिंह ने राज्य के तत्कालीन गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे, जिसकी जांच के लिए राज्य सरकार ने चांदीवाल आयोग का गठन किया है। पिछले साल 29 नवंबर को सिंह और वाजे दोनों चांदीवाल आयोग के सामने बयान दर्ज कराने पहुंचे थे। चार पुलिस वाले वाजे को पेशी के लिए ले गए थे, लेकिन वहां एक कमरे में सिंह और वाजे के बीच लंबी बातचीत हुई, जिसको लेकर विवाद हो गया। नई मुंबई पुलिस के एक अधिकारी ने कहा कि वाजे हिरासत में था, इसलिए उसे किसी और से मिलने या बात करने की इजाजत नहीं दी जानी चाहिए थी। एसीपी विनायक वत्से ने इस मामले की जांच के बाद अपनी रिपोर्ट नई मुंबई पुलिस आयुक्त विपिन कुमार सिंह को सौंपी है।
मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि प्रौद्योगिकी के विकास के साथ ही युवा पीढ़ी का मैदान और मिट्टी से रिश्ता टूटता नजर आ रहा है, लेकिन नए मुंबई के फुटबॉल महाराष्ट्र एक्सीलेंस सेंटर के माध्यम से ये रिश्ता मिट्टी से फिर जोड़ा जाएगा। नए मुंबई के खारघर में फुटबॉल एक्सीलेंस सेंटर का उद्घाटन करने पहुंचे मुख्यमंत्री ने कहा कि इस एक्सीलेंस सेंटर के कारण विश्व स्तर पर ख्याति दिलाने वाली भारत की टीम तैयार होगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि स्वस्थ जीवन के लिए मैदान का खेल खेलना आवश्यक है। ये एक्सीलेंस सेंटर नई पीढ़ी के लिए निश्चित रूप से उपयोगी होगा। यहाँ पर विभिन्न खेलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सुविधाएं मिल सकेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि खारघर शहर को भविष्य के स्पोर्ट्स सिटी के रूप में जाना जाएगा। सभी प्रकार के खेलों के लिए आवश्यक सुविधाएं एक ही शहर में उपलब्ध कराने की परिकल्पना को साकार करने के लिए सरकार प्रयास करेगी। इस मौके पर राकांपा सांसद प्रफुल्ल पटेल ने बताया कि इस एक्सीलेंस सेंटर और मैदान के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी तैयार हो सकेंगे। पटेल ने बताया कि इस मैदान पर AFC women Asian cup India 2022 का जल्द आयोजन होगा। प्रदेश के नगर विकास मंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा कि एक्सीलेंस सेंटर एक महत्वाकांक्षी परियोजना है। नई मुंबई को एजुकेशन सिटी, IT city के साथ अब स्पोर्ट्स सिटी के रूप में विकसित किया जाना चाहिए। प्रदेश के पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे ने कहा कि फुटबॉल प्रेमी नई पीढ़ी के लिए ये केंद्र एक अवसर साबित होगा। यहाँ पर वैश्विक स्तर की प्रशिक्षण सुविधाएं उपलब्ध होगी।
लोकतांत्रिक देश में जहां जनता सरकार चुनती है, वहीं ओडिशा में पंचायत चुनाव से पहले सरपंच के पद की बोली लगाई गई। ओडिशा के बालंगीर जिले में स्थित दूरवर्ती ग्राम पंचायत में कुछ प्रभावशाली लोगों के समूह ने सरपंच का पद 44 लाख रुपए में नीलाम कर दिया। तो अच्छी खबर यह है कि भारत के पास कोविड 19 महामारी के खिलाफ अपनी पहली मैसेंजर वैक्सीन जल्दी होगी। जिनोवा बायोफार्मास्यूटिकल्स इस वैक्सीन के तीसरे चरण का ट्रायल पूरा करने वाली है। यही कंपनी विशेष तौर पर ओमिक्रॉन के लिए भी वैक्सीन बना रही है। इस बीच पंजाब विधानसभा चुनाव की तारीख को आगे बढ़ाने की मांग की जा रही है। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने निर्वाचन आयोग से रविदास जयंती के मद्देनजर मतदान को छह दिन के लिए टालने का अनुरोध किया है। उधर भारत सरकार ने कहा है कि किसी को टीका लगवाने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। हिमाचल प्रदेश में चंबा में जनजातीय क्षेत्र भरमौर से बड़गरा तक 40 किलोमीटर बर्फ में पैदल सफर कर स्वास्थ्य विभाग की टीम ने किशोरों को वैक्सीन लगवाई। देश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
ओडिशा में पंचायत चुनाव से पहले सरपंच के पद की बोली लगाने का मामला सामने आया है। ओडिशा के बालंगीर जिले स्थित दूरवर्ती ग्राम पंचायत में कुछ प्रभावशाली लोगों के समूह ने सरपंच पद 44 लाख रुपए में नीलाम कर दिया। पंचायत के सदस्य दावा कर रहे हैं कि यह सर्वसम्मति से फैसला लिया गया है और इस राशि का इस्तेमाल विकास कार्यों में होगा। घटना के सामने आने के बाद जिला प्रशासन ने जांच के आदेश दिए हैं। बोली लगाने वालों में चार लोग शामिल थे, जिनमें एक ने सबसे अधिक 44 लाख रुपए की बोली लगाई और निर्विरोध सरपंच उम्मीदवार चुने गए, जबकि राज्य चुनाव आयोग ने चुनावी खर्चे की अधिकतम सीमा दो लाख रुपए तय की है। स्थानीय लोगों का कहना है कि इस राशि का उपयोग बिलिसारदा गांव स्थित जगन्नाथ मंदिर के विकास कार्यों में किया जाएगा। बिलिसारदा पंचायत तीन गांव को मिलाकर बना है, बिलिसारदा, बंतनाकांता और कसुरुपली। यहाँ पंद्रह वार्ड है और करीब 2000 की आबादी है। आने वाले चुनाव में यहाँ सरपंच का पद अनारक्षित अधिसूचित किया गया है, जबकि समिति सदस्य का एक पद एसटी समुदाय की महिला के लिए आरक्षित है। पद के लिए सबसे बड़ी बोली लगाने वाले सुशांता चटरिया कहते हैं कि चुनाव में रुपए और दूसरे प्रलोभनों को रोकने के लिए पंचायत के वोटरों ने एकमत रूप से नीलामी का फैसला लिया। गांव वालों ने इस कदम का स्वागत किया और मुझे सरपंच पद का एकमात्र उम्मीदवार बनाने के लिए समर्थन दिया। सुशांता पेशे से कॉन्ट्रैक्टर है। भारत के पास कोविड 19 महामारी के खिलाफ अपनी पहली मैसेंजर वैक्सीन जल्दी होगी। जिनोवा बायोफार्मास्यूटिकल्स इन वैक्सीन के तीसरे चरण का ट्रायल पूरे करने वाली है। एक और खुशखबरी है कि यही कंपनी विशेष तौर पर ओमिक्रॉन के जरिए वैक्सीन बना रही है। इसके लिए भी मैसेंजर प्लेटफॉर्म का ही उपयोग किया जा रहा है। महाराष्ट्र के पुणे स्थित जिनोवा बायोफार्मास्यूटिकल्स ने हाल ही में दूसरे चरण के ट्रायल का डेटा फार्मा रेगुलेटर को सौंपा है। सार्स कोव टू वायरस के डेल्टा वेरिएंट पर विकसित दो डोज वाली यह एमआरएनए वैक्सीन का फेज टू ट्रायल 3000 लोगों पर किया गया है। कंपनी अब तीसरे चरण का ट्रायल भी पूरा करने जा रही है। कंपनी ने वैक्सीन की रिस्क मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दी है और एक बार रेगुलेटरी अप्रूवल मिलने के बाद पर्याप्त मात्रा में वैक्सीन बनाया जाने लगेगा। रिस्क मैन्युफैक्चरिंग का मतलब रेगुलेटरी अप्रूवल से पहले निर्माण की प्रक्रिया को कहा जाता है। चूंकि नई वैक्सीन को रेगुलेटर से अप्रूवल नहीं मिलने की आशंका भी रहती है, ऐसी परिस्थिति में बनाई गई वैक्सीन की बर्बादी का जोखिम रहता है। वहीं ओमिक्रॉन को लक्षित वैक्सीन जिनोवा फार्मास्यूटिकल्स की लेबोरेटरी में तैयार कर ली गई है और अब इसका इंसानों पर टेस्ट किया जाना है ताकि इसके असर और इम्यूनिटी पैदा करने की इसकी क्षमता का पता लगाया जा सके। सूत्रों ने टीओआई को यह जानकारी दी। देश के पांच राज्यों में चुनाव की गहमागहमी तेज हो गई है। नए राजनीतिक समीकरण बन रहे हैं तो कई बिगड़ भी रहे हैं। इस बीच पंजाब विधानसभा चुनाव की तारीख को आगे बढ़ाने की मांग की जा रही है। चुनाव आयोग इस पर आज फैसला ले सकता है। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने निर्वाचन आयोग से रविदास जयंती के मद्देनजर मतदान को छह दिन के लिए टालने का अनुरोध किया है। एक चरण में प्रस्तावित मतदान को टालने के लिए इसी तरह का अनुरोध भाजपा और बसपा सहित अन्य पार्टियों ने भी किया है। बता दें कि लाखों श्रद्धालु रविदास जयंती मनाने के लिए उत्तर प्रदेश के वाराणसी जाते हैं और राजनीतिक पार्टियों का मानना है कि श्रद्धालु इस वजह से मतदान नहीं कर पाएंगे। इस साल गुरु रविदास की जयंती 16 फरवरी को पड़ रही है। भाजपा की पंजाब इकाई के महासचिव सुभाष शर्मा ने मुख्य निर्वाचन आयुक्त को लिखे एक पत्र में चुनाव की तारीख आगे बढ़ाने की मांग करते हुए कहा कि राज्य में अनुसूचित जाति समुदाय सहित गुरु रविदास जी के अनुयायियों की अच्छी खासी आबादी है, जो पंजाब की आबादी का लगभग 32% है।
लाखों श्रद्धालु उत्तर प्रदेश के बनारस में गुरु पर्व मनाने के लिए जाते रहे हैं। इस कारण उनका मतदान प्रक्रिया में भाग लेना संभव नहीं होगा। पंजाब लोक दल के संस्थापक कैप्टन अमरिंदर सिंह भी यह मांग कर चुके हैं। भारत सरकार ने कहा है कि किसी को टीका लगवाने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने एक याचिका के जवाब में दाखिल हलफनामे में स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह बात कही। सुप्रीम कोर्ट को दिए एक हलफनामे में केंद्र सरकार ने बताया है कि टीकाकरण को लेकर जारी उसके दिशा निर्देश बिना किसी व्यक्ति की असहमति से उसे टीका लगाने को नहीं कहते। विकलांगों को टीकाकरण का सबूत दिखाने से छूट देने के मुद्दे पर सुनवाई के दौरान सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय से कहा कि ऐसी कोई मानक प्रक्रिया नहीं है जिसके तहत कोविड वैक्सीन के सर्टिफिकेट को दिखाना अनिवार्य होगा। सरकार ने यह हलफनामा एक सामाजिक संस्था इवारा फाउंडेशन की याचिका के जवाब में दाखिल किया है। फाउंडेशन ने याचिका में अपील की है कि सरकार को निर्देश दिए जाए कि विकलांग लोगों को घर घर जाकर कोविड का टीका लगाया जाए। मंत्रालय ने कहा कि टीकाकरण के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए समुचित विज्ञापन, संचार और सोशल मीडिया व अन्य माध्यमों से प्रचार किया जा रहा है कि सभी नागरिकों को टीका लगवाना चाहिए। इसके लिए व्यवस्थाओं और प्रक्रिया के बारे में भी बताया जा रहा है, लेकिन किसी को भी उसकी इच्छा के खिलाफ टीका लगवाने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। हिमाचल प्रदेश के चंबा में जनजातीय क्षेत्र भरमौरा से बडंगरा तक 40 किलोमीटर बर्फ में पैदल सफर कर स्वास्थ्य विभाग की टीम ने किशोरों को वैक्सीन लगाई। कोवैक्सीन का बॉक्स उठाकर टीम घंटों पैदल सफर करने के बाद बड़गरा पहुंची। इस बीच टीम को तैनात ग्लेशियर भी पार करने पड़े। अगर कोई सदस्य बर्फ में फिसलता तो उसे दूसरा संभलता रहा। बर्फ से लगदग ग्लेशियर को पार करते स्वास्थ्य कर्मियों का वीडियो स्वास्थ्य विभाग ने सोशल मीडिया ग्रुप में शेयर किया है। भरमौर से निकली टीम तीन दिन से बड़गरा में ही फंसी है। भरमौर से सुबह निकली टीम देर शाम को बड़गरा पहुंची थी। टीम ने ग्रामीणों से बच्चों को टीकाकरण के लिए एक स्थान पर लाने के लिए कहा है, क्योंकि स्कूलों में अवकाश के चलते इन दिनों बच्चे घरों में ही हैं। स्कूल के नजदीक गांव के बच्चों को तो टीका लगा दिया गया है, लेकिन दूरदराज इलाकों के बच्चों को बुलाया जा रहा है। इसके चलते टीम अभी वहीं रुकी है और शिक्षा विभाग के कर्मचारी 15 से 18 वर्ष की आयु वाले किशोरों को वैक्सीन लगाने के लिए गए हैं। खंड चिकित्सा अधिकारी भरमौर डॉक्टर अंकित मांडला ने बताया कि भरमौर से बडगरा के लिए स्वास्थ्य टीम बर्फ में 40 किलोमीटर पैदल चलकर गई है। तीन दिन से टीम वही है। 15 से 18 वर्ष की आयु वाले किशोरों का टीकाकरण किया जा रहा है।
अमेरिका के टेक्सास स्थित एक यहूदी सभागार में चार लोगों को बंधक बनाने वाले एक संदिग्ध पाकिस्तानी को सुरक्षा बलों ने मार गिराया। इस मामले में पाकिस्तान से जवाब तलब की जा सकती है। वहीं चीन के एक ऐसा मामला सामने आया है जहां एक स्कूल में बच्चों को अच्छे प्रदर्शन के बदले सुअर के बच्चे इनाम में दिए गए। यह सब चीन के एक प्राथमिक स्कूल में हुआ है। इसी बीच मिस्र ने अमेरिका की ओर से नामित एक आतंकवादी संगठन के प्रमुख को पकड़ने के लिए विमान की इमरजेंसी लैंडिंग कराई। विमान सूडान से तुर्की जा रहा था। दूसरी तरफ अफगानिस्तान से हैरान करने वाली खबर सामने आई है।
बताया जा रहा है कि जिंदा रहने के लिए लोग अपने बच्चों और शरीर के अंगों को बेचने से भी गुरेज नहीं कर रहे हैं। तो प्रशांत महासागरीय देश टोंगा में एक बार फिर से जोरदार ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है। इंटरनेट न होने की वजह से नुकसान का अनुमान नहीं लग पाया है। विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है, आने वाले समय में अभी और ज्यादा विस्फोट हो सकता है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अमेरिका के टेक्सास स्थित एक यहूदी सभागार में चार लोगों को बंधक बनाने वाले एक संदिग्ध पाकिस्तानी को सुरक्षा बलों ने मार गिराया। यह आतंकी पाकिस्तानी न्यूरोसाइंटिस्ट की रिहाई की मांग कर रहा था। इस घटना के बाद एक बार फिर से पाकिस्तान का आतंकी चेहरा दुनिया के सामने आ गया है। अपहरणकर्ता ने खुद को मोहम्मद सिद्दीकी बताते हुए डलास फोर्ट वर्थ इलाके के कॉलीविले में एक यहूदी सभागार में चार यहूदियों को बंधक बना लिया और अधिकारियों से अपनी बहन आफिया सिद्दीकी को रिहा करने की मांग की, जो कार्सवेल में 22 मील दूर फेडरल मेडिकल सेंटर में कैद है। 12 घंटे के गतिरोध के दौरान आफिया सिद्दीकी के परिवार के एक वकील ने मीडिया को बताया कि अपराधी सिद्दीकी का भाई नहीं था और वह नहीं चाहती कि किसी भी इंसान के खिलाफ विशेष रूप से उसके नाम पर कोई हिंसा की जाए। इधर चार यहूदियों को बंधक बनाने वाले ने दावा किया है कि वह बमों से लैस है। मेरी बहन को फोन पर बुलाओ, नहीं तो मैं सभी को मार दूंगा। इसके बाद एक विस्फोट और गोलियों की आवाज सुनी गई। फिर अधिकारियों ने घोषणा की कि सभी बंधक मुक्त और सुरक्षित है और बंधक बनाने वाला मर गया है। रोंगटे खड़ा कर देने वाली इस घटना के अंत होने पर लोगों ने राहत की सांस ली, मगर पाकिस्तान की एक बार फिर भारी किरकिरी हुई। जवाब तलब भी किया जा सकता है। चीन से एक ऐसा मामला सामने आया है जहां एक स्कूल में बच्चों को अच्छे प्रदर्शन के बदले सुअर के बच्चे इनाम में दिए गए। यह सब चीन के एक प्राथमिक स्कूल में हुआ है। यह घटना चीन के यिलियांग काउंटी स्थित शियांगयांग एलिमेंट्री स्कूल की है। रिपोर्ट के मुताबिक इस स्कूल के लगभग 20 बच्चों को उनके बेहतरीन प्रदर्शन की वजह से सम्मानित किया गया। सम्मान समारोह में बच्चों के माता-पिता को भी बुलाया गया था। स्कूल प्रशासन ने बाकायदा एक-एक बच्चों को पुरस्कार स्वरूप सुअर के बच्चे भेंट किए। अधिकारियों के मुताबिक इसके पीछे का मकसद बच्चों को पढ़ने के लिए प्रोत्साहित और स्थानीय अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करना है। इतना ही नहीं, स्कूल की टीचर का कहना है कि सुअर सिर्फ बच्चों ही नहीं, उनके परिवार को भी प्रोत्साहित करने के लिए भी दिए गए हैं। इनका तुरंत फायदा तो नहीं मिलेगा, लेकिन भविष्य में ये जानवर फायदेमंद होंगे, क्योंकि वे नहीं चाहते हैं कि बच्चे हमेशा ही उन पर निर्भर रहे। चीन के सोशल मीडिया पर बच्चों की माला पहने हुए तस्वीरें भी वायरल हो रही हैं, जिनमें वे सुअर के बच्चों के साथ दिख रहे हैं। इस अजीबोगरीब पुरस्कार को लेकर दुनिया भर में अलग-अलग प्रतिक्रियाएं आ रही है। कोई इसे चीन की चाल तो कोई उकसावे वाली रणनीति बता रहा है।
मिस्र ने अमेरिका की ओर से नामित एक आतंकवादी संगठन के प्रमुख को पकड़ने के लिए विमान की इमरजेंसी लैंडिंग करा दी। मिस्र के अधिकारियों ने बताया कि संदिग्ध को सूडान से तुर्की जा रही इस उड़ान की देश में इमरजेंसी लैंडिंग कराकर गिरफ्तार किया गया, जिसमें यह वांछित व्यक्ति सवार था। गृह मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि होसम मेनोफी को इस हफ्ते की शुरुआत में गिरफ्तार किया गया था, लेकिन इस बारे में ज्यादा विस्तार से नहीं बताया। इस नाम का एक व्यक्ति एचएएसएम संगठन का सदस्य बताया जाता है। यह वही संगठन है जिसे मिस्र में कई घातक आतंकवादी हमलों के लिए पूर्व में जिम्मेदार माना गया था। अधिकारियों ने यह भी कहा कि एचएएसएम 2019 में मिस्र के एक अस्पताल के बाहर कार में विस्फोट के लिए भी जिम्मेदार था, जिसमें 20 लोगों की मौत हो गई थी। अमेरिका ने 2018 में एचएएसएम को एक आतंकवादी संगठन नामित किया था। इसे मुस्लिम ब्रदरहुड संगठन का एक हिस्सा माना जाता है। मिस्र ने मुस्लिम ब्रदरहुड को लंबे समय से प्रतिबंधित और आतंकवादी संगठन घोषित किया हुआ है। बता दें कि मुस्लिम ब्रदरहुड मिस्र का सबसे पुराना और सबसे बड़ा इस्लामी संगठन है। इसे इख्वान अल मुस्लिमीन के नाम से भी जाना जाता है। इसकी स्थापना 1928 में हासन अल बन्ना ने की थी। स्थापना के बाद इस संगठन ने पूरे संसार में इस्लामी आंदोलनों को काफी प्रभावित किया और मध्य पूर्व के कई देशों में इसके सदस्य हैं। शुरुआती दौर में इस आंदोलन का मकसद इस्लाम के नैतिक मूल्यों और अच्छे कामों का प्रचार प्रसार करना था, लेकिन जल्द ही मुस्लिम ब्रदरहुड राजनीति में शामिल हो गया। अफगानिस्तान में विपरीत परिस्थितियों के चलते बहुत से परिवार विस्थापित हुए हैं। मौजूदा वक्त में अफगान के लोग बहुत ही चिंताजनक स्थिति में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। आलम यह है कि जिंदा रहने के लिए लोग अपने बच्चों और शरीर के अंगों को बेचने से भी गुरेज नहीं कर रहे हैं। पूर्व की अफगान सरकार और तालिबान के बीच चले संघर्ष ने वहां के लोगों को मजबूरन अपना घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया, जिसके बाद अब हालात चिंताजनक बने हुए हैं। ज्यादातर विस्थापित परिवार बल्ख के उत्तरी प्रांतों सरेपुल, फरियाब और जवाजान से संबंधित है। ये लोग रिपब्लिकन सरकार के पतन से पहले इस्लामिक अमीरात और पूर्व के सरकारी बलों के बीच भारी संघर्ष में किसी तरह जीवित बच गए थे। अफगानिस्तान में एक कल्याणकारी समिति विस्थापित परिवारों तक खाना और आर्थिक मदद पहुंचा रहे हैं ताकि वो अपने बच्चों और शरीर के अंग जैसी किडनी को नहीं बेचें। एक किडनी की कीमत डेढ़ लाख से दो लाख बीस हजार अफगानी तक है। विस्थापित परिवार बल्ख प्रांत की राजधानी मज़ार शरीफ में एक शिविर में रह रहे हैं। पीड़ितों ने अपने एक बयान में कहा कि उन्हें गरीबी के कारण मजबूरन इस तरह के फैसले लेने पड़ रहे हैं। साथ ही देश में कोरोना संक्रमण ने दिक्कतों को और भी ज्यादा गंभीर बना दिया है। इस्लामिक उलेमा और बल्ख के निवासियों ने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से अफगानों को मानवीय सहायता प्रदान करने का आग्रह किया है।
प्रशांत महासागरीय देश टोंगा में एक बार फिर से जोरदार ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है। इंटरनेट न होने की वजह से नुकसान का अनुमान नहीं लग पाया है। विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि आने वाले समय में अभी और ज्यादा विस्फोट हो सकते हैं। फिलहाल छोटे से द्वीप देश टोंगा के ऊपर ज्वालामुखी से निकली राख के बादल बने हैं, जिससे न्यूजीलैंड से नुकसान का आकलन करने के लिए निगरानी विमान उड़ान नहीं भर पा रहे हैं। न्यूजीलैंड ने कहा है कि तिरसठ हजार फीट मोटे बादल बन जाने से निगरानी विमान नहीं भेजे जा रहे हैं। ज्वालामुखी विस्फोट को उपग्रह से ली गई तस्वीरों में देखा जा सकता है कि प्रशांत महासागर के नीले जल के ऊपर मशरूम के आकार में राख, भाप और गैस ऊपर उठ रही है। इससे पूरे तटवर्ती क्षेत्र में सुनामी लहरें टकराई और लोगों को ऊंचाई वाली जगहों की ओर भागना पड़ा। टोंगा में इंटरनेट समेत संचार संपर्क भंग हो गया। न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री जैसिंडा अर्डर्न ने कहा कि अभी तक टोंगा में किसी के घायल या मौत होने की आधिकारिक रिपोर्ट नहीं मिली है। राख की मोटी परत और धुएं के कारण लोगों को मास्क पहनने और बोतल बंद पानी पीने के लिए कहा गया है। बता दें कि शनिवार को ज्वालामुखी विस्फोट के बाद टोंगा के तटवर्ती इलाकों में ऊंची-ऊंची लहरें उठ रही थी। लोग बचने के लिए ऊंचे स्थानों की तरफ भाग निकले थे।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।